स्टूडेंट्स, आज हम वर्ण, वर्णमाला, वर्ण के प्रकार, स्वर, व्यंजन, इन सब के विषय में पढ़ते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वर्ण किसे कहते हैं? व्याकरण में ध्वनि का अर्थ होता है वर्ण। ध्वनियाँ मुंह से निकलती है, जैसे हमने माँ शब्द बोला, पढ़ना, तो ध्वनियाँ मुंह से निकलती है और कानों से, कान से सुनी जाती हैं। इन ध्वनियों को जब लिखित इन ध्वनियों को जब लिखा जाता है तो ये क्या कहलाती है? वर्ण कहलाती है। बोलते समय हमारे मुंह से वाक्य निकलते हैं। वाक्य किससे बनते हैं? वाक्य शब्दों से और शब्द वर्णों से बनते हैं। तो जैसे हम उदाहरण लेते हैं, ये मेरी पाठशाला है, यह मेरी पाठशाला है। तो इस वाक्य में चार खंड हैं। इन खंडों को क्या कहते हैं? यह मेरी पाठशाला है। इन खंडों को शब्द कहते हैं। जैसे यह क्या है? शब्द है। मेरी क्या है? शब्द है। तो ये अलग-अलग वर्णों के मेल से बने हैं। तो ये कौन, जैसे यह किससे बना है? हमने यह और अ ला, क्योंकि सभी व्यंजन वर्णों में अ की ध्वनि होती है। ह जमा अ। अब मेरी लेते हैं, माँ को क्या है? छोटी ए की मात्रा, तो हमने माँ लिखा और छोटी ए लिखा। र को क्या है? बड़ी ई की मात्रा, तो र जमा बड़ी ई। तो अब हम पाठशाला देखते हैं। जैसे पा, प को क्या है? बड़ा आ, तो हमने क्या लिखा? बड़ा आ। ठ, ठ के साथ अ लिखा। श के साथ क्या है? बड़ा आ है, तो हमने बड़ा आ लिखा। ल फिर लिखा, फिर पाठशाला, ल को क्या है? अ, तो हमने बड़ा आ लिखा। ह है, ह और ह को क्या है? बड़ी ए की मात्रा, तो हमने बड़ी ए लिखी। वर्ण वे ध्वनि चिन्ह हैं जिनके और खंड टुकड़े नहीं किए जा सकते। वर्ण का ही दूसरा नाम क्या है? अक्षर है। जैसे आ, ई, जैसे आ, ई, ओ, क, ल, र, ह आदि क्या है? वर्ण है। व्यंजन वर्णों में तो सभी व्यंजन वर्णों में क्या होता है? अ की ध्वनि होती है। जैसे क जमा अ, क जमा हा, तो हम इसको क्या लिखेंगे? क लिखेंगे। अ ध्वनि को हटा देते, अगर हम अ ध्वनि को हटा दे तो हम क्या लिखेंगे? अगर हमने अ ध्वनि को हटा दिया तो हमने क के नीचे क्या डाल दिया? एक लाइन सी डाल दी। ख के नीचे भी हमने लाइन डाली है, तो इसको क्या कहते हैं? हल चिन्ह या हलंत कहते हैं। तो जब किसी व्यंजन को स्वर रहित दिखाना हो तो उसके नीचे क्या लिख दिया जाता है? ये लाइन डाल दी जाती है, इसको हल चिन्ह किया जाता है, कहा जाता है। तो क जमा अ, तो ये क्या है? व्यंजन के साथ, स्वर के साथ है, तो हम इसको क लिखेंगे। तो वर्णमाला, अब हम वर्णमाला पढ़ते हैं। वर्णमाला किसी भाषा के वर्णों के, वर्णमाला किसी भाषा के वर्णों के क्रमबद्ध तथा व्यवस्थित समूह को क्या कहते, कहा जाता है? वर्णमाला कहा जाता है। तो जैसे अब हम वर्णमाला के समझते हैं, जैसे स्वर अ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, री, छोटी ए, बड़ी ए, ओ, औ, ये कितने हैं? स्वर कितने हैं? ग्यारह है। अब हम व्यंजन पढ़ते हैं। क, ख, ग, क, ङ, च, श, झ झ और ञ, ट, ठ, ड, ढ और न, त, थ, द, ध और न, प, फ, ब, भ और म, य, र, ल, व। ये क्या है? यहाँ से लेके क से लेके माँ तक क्या है? स्पर्श व्यंजन है। क से लेके माँ तक स्पर्श व्यंजन है। य, र, ल, व क्या है? अंतस्थ व्यंजन है। और श, षटकोण वाला श, स और ह क्या है? ऊष्म व्यंजन है। तो इसमें जो क से स्टार्ट हो रहे हैं उसको क्या कहा कहा जाएगा? क वर्ग, च से च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, ट से स्टार्ट हो गया तो ट वर्ग, प और प वर्ग। तो ये वाला क से ये क्या है? कंठे व्यंजन है। इनका उच्चारण कंठ से गले से होता है। च, श, झ झ और न, ये क्या है? तालव्य व्यंजन है। इनका उच्चारण तालु से होता है, तालव्य होता है। ट, ठ ये मूर्धन्य व्यंजन है। त, थ और द दंत्य व्यंजन है, दांतों से उच्चारण होता है। प, फ, ब और भ और ये क्या है? ओष्ठ्य व्यंजन है, ओष्ठ होंठ से इनका उच्चारण होता है। तो इसमें से जो क, ख, ग, घ और ङ, ये जो पांचवा अक्षर है इसको क्या कहते हैं? पंच, पंचमा अक्षर कहते हैं। ये क्या है? पंच, इसको पंचमा अक्षर कहा जाता है। तो हिंदी वर्णमाला की अन्य ध्वनियाँ कौन कौन सी है? हिंदी वर्णमाला की अन्य ध्वनियाँ क्या है? अंग और अह और अनुनासिक है। तो इसे अंग को क्या कहा जाता है? अनुस्वार कहा जाता है। अनुस्वार किसे कहते हैं? इसका उच्चारण नाक से होता है। अनुस्वार का उच्चारण किससे होता है? नाक से होता है। इसका चिन्ह क्या होता है? बिंदु होता है। अनुस्वार का चिन्ह क्या होता है? बिंदु होता है। जैसे ह के ऊपर हमने बिंदु डाला, हंस, कंगन। और अह को हिंदी इसमें हिंदी इसमें अह को क्या कहा जाता है? इसका उच्चारण अह ह की तरह होता है, तो इसको क्या कहा जाता है? विसर्ग कहा जाता है। इसका प्रयोग जो है व्यंजन के बाद होता है और इसका उच्चारण ह की तरह होता है, जैसे अतः, पुनः, प्रातः आदि। तो हमने अनुस्वार और विसर्ग के विषय में पढ़ा, तो अब हम अनुनासिक ध्वनि के विषय में पढ़ते हैं। तो इसे अनुनासिक स्वर कहते हैं। इसका उच्चारण नाक और गले दोनों से होता है और इसका चिन्ह क्या होता है? चंद्रबिंदु होता है। तो इसका चिन्ह चंद्रबिंदु होता है, जैसे दांत, चांद, कांटा आदि। इनमें से इनमें से अनुस्वार और इनमें से अनुस्वार और विसर्ग ना तो स्वर है और ना ही व्यंजन है। इनकी स्थिति मध्य की है, इसलिए इनको क्या कहा जाता है? अयोगवाह कहा जाता है।
अब क्ष, त्र, ज्ञ और श्र, ये चार क्या है? क्ष, त्र, ज्ञ और श्र क्या है? ये चारों संयुक्त व्यंजन हैं। ये दो वर्णों के मेल से बने हैं, इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है? संयुक्त व्यंजन कहते हैं। जैसे क जमा षटकोण वाला श तो क्या बना? क्ष बना। तो जैसे क्षत्रिय, त जमा र त्र बना जैसे त्रिशूल, ज जमा ङ तो ज्ञ बना जैसे ज्ञानी, श जमा र तो श्र बना जिसको जैसे श्रमिक। तो हिंदी भाषा में वर्ण दो प्रकार के होते हैं। हिंदी भाषा में वर्ण दो प्रकार के होते हैं। वो कौन कौन से होते हैं? स्वर और व्यंजन। तो अब हम स्वर के विषय में पढ़ते हैं। स्वरों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है। स्वरों का उच्चारण क्या होता है? स्वतंत्र रूप से होता है, अर्थात इनके उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती है। तो अ से लेके ओ तक ग्यारह स्वर है। ओ, अ से लेके ओ तक ग्यारह स्वर है। व्यंजन क से ह तक तैंतीस व्यंजन है। इनके उच्चारण में स्वरों की इनका व्यंजनों का उच्चारण जो है स्वतंत्र रूप से नहीं होता। इनके उच्चारण में स्वरों की सहायता लेनी, सहायता लेना आवश्यक होता है। तो अब हमने स्वर और व्यंजन के विषय में पढ़ा। अब स्वरों की मात्राएं, आ को छोड़कर सभी स्वरों की मात्राएं होती है। जब कोई स्वर व्यंजन के साथ जुड़ता है तो व्यंजन जैसे क, ख और ग और स्वर जैसे अ, बड़ा बड़ा आ, छोटा आ, बड़ा आ, तो कोई स्वर जो है व्यंजन के साथ जुड़ता है तो उनके साथ स्वर नहीं बल्कि उसकी मात्रा का प्रयोग होता है। जैसे र जमा बड़ा आ, तो बड़ा आ क्या है? स्वर है, तो हमने बड़ा आ का प्रयोग नहीं करना, यहाँ पे हमने र के साथ स्वर की मात्रा का प्रयोग किया है। प जमा छोटी ई, तो यहाँ पे हम छोटी ई नहीं लिखेंगे बल्कि प के साथ स्वर की मात्रा छोटी ई आदि का प्रयोग करेंगे। तो मात्रा किसे कहते हैं? मात्रा व्यंजन के साथ स्वर का जो चिन्ह लगता है, व्यंजन के साथ स्वर का जो चिन्ह लगता है उसे मात्रा कहते हैं। तो इसमें से स्वर जो है, स्वर जो है दो मूल रूप से दो तरह के होते हैं। स्वर मूल रूप, स्वर के दो रूप हैं और वो कौन कौन से हैं? मूल रूप और उसका मात्रा रूप। शब्द रचना में जब स्वर का प्रयोग स्वतंत्र रूप से किया जाता है तो वो अपने मूल रूप में ही रहते हैं। तो अब हम स्वर सामान्यतः तीन प्रकार के होते हैं। अब हम स्वर के भेद पढ़ते हैं। उच्चारण और प्रयोग के आधार पर स्वर जो है तीन प्रकार के होते हैं, जैसे दीर्घ स्वर, जैसे ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर।
ह्रस्व स्वर पढ़ते हैं। ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं? जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है उन्हें क्या कहते हैं? ह्रस्व स्वर कहते हैं। जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। जैसे अ, ई, उ और ऋ। ह्रस्व स्वर कितने हैं? चार हैं। अब हम दीर्घ स्वर पढ़ते हैं। जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से थोड़ा सा अधिक समय लगता है उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। दीर्घ का अर्थ ही जैसे लंबा, जैसे बड़ा आ, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, छोटी ए, बड़ी ए, छोटा ओ, बड़ा ओ। तो ये कितने हैं? दीर्घ स्वर सात हैं। अब प्लुत स्वर ह्रस्व स्वर से तीन गुना अधिक समय लगता है। प्लुत स्वर में ह्रस्व स्वर से तीन गुना अधिक समय लगता है, जैसे ओम आदि। तो स्वर के रूप पढ़ते हैं। स्वर के रूप, तो स्वर के दो रूप हैं, एक मूल रूप और एक कौन सा है? मात्रा रूप। तो शब्द रचना में स्वर का प्रयोग जब स्वतंत्र रूप से किया जाता है तो वो अपने मूल रूप में ही रहते हैं। तो ये स्वर का कौन सा रूप है? आम। इसमें हमने क्या लिखा? बड़ा आ और म। तो स्वर का प्रयोग जो है स्वतंत्र रूप से यहाँ से किया जा रहा है, तो ये अपने मूल रूप बड़े आ के रूप में ही रहते हैं। जैसे इमली, तो ई क्या है? स्वर है, तो हम ये अपने मूल रूप में ही इनका प्रयोग हो रहा है। तो इसका दूसरा रूप कौन सा है? मात्रा रूप है। जैसे हमने काम लिखा तो यहाँ पे बड़ा आ नहीं लिखा, हमने उसकी मात्रा का प्रयोग किया है। और लिखना में भी हमने छोटी ई नहीं लिखी, बल्कि छोटी ई की मात्रा का प्रयोग किया है। तो स्वर के रूप जो है मूल रूप और मात्रा रूप होते हैं। तो व्यंजन के भेद पढ़ते हैं। व्यंजन के तीन भेद होते हैं। स्पर्श व्यंजन, स्पर्श का अर्थ है छूना। जिन व्यंजनों का उच्चारण कंठ, मूर्धा का अर्थ तालु और ओष्ठ होंठ के स्पर्श से होता है उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। इनमें क से म तक कुल 25 वर्ण आते हैं। क से म तक स्पर्श व्यंजन में 25 वर्ण आते हैं। अंतस्थ व्यंजन, जिन व्यंजनों का उच्चारण मूर्धा, तालु, जीभ एवं ओष्ठ के सहयोग से होता है उन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। इनकी संख्या कितनी है? चार है, जैसे य, र, ल, व। अब ऊष्म व्यंजन, जिन वर्णों का उच्चारण करते समय वायु के रगड़ खाने से एक प्रकार की ऊष्मा या गर्मी सी उत्पन्न होती है उसे ऊष्म व्यंजन कहते हैं। इनकी संख्या भी चार है। तो ये कौन कौन से हैं? श, षटकोण वाला श, स, ह और ह। अब स्वर तंत्री में कंपन के आधार पर व्यंजनों के भेद कौन कौन से हैं? घोष और अघोष। और श्वास वायु की मात्रा के आधार पर जो है व्यंजन के भेद, श्वास वायु की मात्रा के आधार पर इसके भी दो भेद हैं। वो कौन कौन से हैं? अल्प प्राण और महाप्राण, दो भेद हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।